Hi guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing good. और आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ आप सबके साथ माय makeup kit. यस, आप सब लोग makeup लवर्स के लिए ये वीडियो है। होपफुली आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा, बिकॉज आप लोग अगर बिगिनर हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल है। और मैं आज की वीडियो में आपको हर एक प्रोडक्ट के ऑप्शंस भी दूंगी। सारे प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, so don't worry. So without any further ado let's get started.
तो गाइज हम लोग स्टार्ट करेंगे टोनर से। यहाँ पे दो ऑप्शन है। मैंने ये जो फर्स्ट ऑप्शन लिया है वो है अपोलो का रोज़ वाटर। आप कोई भी रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये फिफ्टी रुपीज़ में परचेज़ किया था और ये काफ़ी स्किन को हाइड्रेट कर देता है। आपको जो भी रोज़ वाटर अच्छा लगे आप ले सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन है ये मॉम्स कंपनी का नेचुरल विटामिन सी का टोनर। इसका जो प्राइस है वो टू ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ है और ये पंप के साथ आता है। बाकी आप जब ऑनलाइन देखेंगे तो इसमें आपको ऑफर्स चलते रहते हैं। उसके बाद गाइज हम स्टार्ट करते हैं मॉइस्चराइज़र से। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है। फर्स्ट वन है मामा अर्थ का ऑयल फ्री फेस मॉइस्चराइज़र। ये एप्पल साइडर विनेगर के साथ आता है और ये जैसे अगर आपको एक्ने का प्रॉब्लम है तो उन लोगों को भी ये चलेगा। अच्छा है मॉइस्चराइज़र काफ़ी, और मुझे तो ये पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। काफ़ी स्मूथ है, इसका टेक्सचर भी अच्छा है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, इजीली स्किन में ब्लेंड हो जाता है, तो आप लोग इसे ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन मेरे पास है वो है मॉम्स कंपनी का मॉइस्चराइज़र। ये भी काफ़ी अच्छा है। इसका जो एम आर पी है वो थ्री नाइन थ्री रुपीज़ है और ये भी पंप के साथ आता है। इसका भी जो टेक्सचर है काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग इसको भी ट्राई कर सकते हो। इस मॉइस्चराइज़र की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि ये विटामिन सी और नाइसिनामाइड के साथ आता है, तो इन दोनों में से आपको जो भी अच्छा लगता है आप वो ट्राई कर सकते हो। वैसे दोनों ही अच्छे हैं।
इसके अलावा गाइज़ अगर आप मॉइस्चराइज़र पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हो। एक्चुअली मैंने भी काफ़ी ये यूज़ किया है तो पूरा ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने पतंजलि का एलोवेरा जेल लिया, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे प्राइमर की। One of my favourite Insight का प्राइमर है। इसमें मैं आपको कोई ऑप्शन नहीं दे सकती क्योंकि मैं ऑल द टाइम यही यूज़ करती हूँ, बिकॉज़ ये ना थ्री इन वन है, मतलब आपको प्राइमर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, मॉइस्चराइज़र भी है ये, तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। और ये लॉन्ग लास्टिंग है, ऑयल फ्री है, आप देख सकते हो। ये इतना ईजिली स्किन में ब्लेंड हो जाता है, so I will highly recommend this. इसके बाद हम लोग बात करेंगे फाउंडेशन की। तो तीन ऑप्शन मैंने आपको दिए हैं। ये है फर्स्ट वन माई ग्लैम का और मेरा जो शेड है वो है सनी, और ये एस पी एफ थर्टी के साथ आता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी लगती है। इसका जो एम आर पी है वो सिक्स डबल नाइन है, बट मैंने इसे ऑफ़र में ख़रीदा था, काफ़ी कम का पड़ा था। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप देख लीजिएगा कि अभी इसका क्या प्राइस है। और इसका जो टेक्सचर है वो भी काफ़ी अच्छा है, इजीली स्किन में ब्लेंड हो जाता है। थोड़ा थिक है, मतलब आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया है स्किन पे कि कैसा इसका कवरेज आएगा। तो ये हो गया गाइस हमारा फर्स्ट फाउंडेशन। इसके बाद मैं आपको दूसरा फाउंडेशन ऑप्शन देना चाहूँगी जो है स्विस ब्यूटी का। ये भी मैंने काफ़ी यूज़ किया है तो ऑलमोस्ट फिनिश होने वाला है। Ultra coverage H D foundation है और मैं तो इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। मेरा जो शेड था इसमें I think Ivory था, मेरे को अच्छे से याद नहीं है। इसका जो एमआरपी था फाइव डबल नाइन रुपीज़, मैंने शायद, मैंने ये ऑफलाइन लिया था I think four hundred rupees में। इसके बाद हम बात करेंगे तीसरे फाउंडेशन की, जो है इनसाइट का माउस फाउंडेशन, और ये ऑयल फ्री मैट फिनिश देता है। मतलब ये इतना स्मूथ है, अगर जैसे आपकी स्किन ऑयली है तो आप उस पर इसको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरीके से ब्लेंड होगा, मतलब आप जैसे ही इसे टच करोगे इजीली स्किन में चला जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा है, मैं इसको मोस्टली समर्स में यूज़ करती हूँ, तो अभी इस टाइम के लिए ये बेस्ट है। ठीक है गाइज, इसके बाद अगर आप फाउंडेशन में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो ये है one of my favourite BB cream, जो कि माई ग्लैम ब्रांड की है, और इसका जो शेड है मेरा पाइन, ये भी काफ़ी अच्छी है। और जैसे ऑफिस यूज़ के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ऑफिस में जैसे आपको चाहिए होता है कि लाइट सा लुक दे और शाइन भी रहे फेस पे, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। इसके बाद हम बात करेंगे कॉम्पैक्ट की। यहाँ पे मेरे पास तीन ऑप्शन है। फर्स्ट वन is Myglamm, जिसमें मेरा शेड है रोज़। मैंने मैं एक्चुअली मेरे पास दो शेड है इसके, तो मैं आपको ये वाला दिखाना चाहूँगी क्योंकि ये थोड़ा सा पिंकिश शाइन देता है फेस पे, मुझे अच्छा लगता है। इसकी पैकेजिंग भी अच्छी है, काफ़ी मिरर भी आता है इसमें छोटा सा। इसके बाद ये दूसरा है एन वाई का, जिसका शेड है आइवरी मेरा, और इसको मैं डेली यूज़ में मतलब करती हूँ ऑफिस वगैरह के लिए। इसके बाद ये एक शुगर का था गाइस, ये पूरा कंप्लीट हो गया है, ये सिर्फ मैंने आपको रिकमेंड करने के लिए रखा हुआ था, ये पूरा ख़त्म हो गया है क्योंकि I think मैं इसको एक डेढ़ साल से यूज़ कर रही थी। अब हम बात करेंगे एक्वा makeup बेस की, लाइक कंसीलर और makeup बेस में मैं इसको यूज़ करती हूँ। कलर एसेंस का है ये, इसका शेड तो मुझे याद नहीं है कौन सा मेरा शेड था, I think brown करके इसमें लिखा हुआ है शायद। और इसके बाद हम बात करेंगे दूसरा कंसीलर जो है वनीला लैटे का, शुगर है, शुगर का ब्रांड है ये, और ये काफ़ी लाइट शेड में मैंने लिया था, जैसे डार्क स्पॉट्स वगैरह कवर करने के लिए। और ये ब्रश के साथ आता है तो इजीली आपको जैसे कोई भी पिंपल्स है या जहाँ पे भी डार्क पिगमेंटेशन है वहाँ पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कंसीलर if you want आप अवॉइड भी कर सकते हो। इसके बाद हम बात करेंगे गाइज, लाइक मेरे को ना ये टिंट का बहुत शौक है, आजकल बहुत चल भी रहा है, तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है। फर्स्ट वन ये माई ग्लैम का टिंट है, इसको आप लिप पे और चीक पे दोनों पे यूज़ कर सकते हो। ये ब्रश के साथ आता है और इसका जो शेड है वो कुछ पिंकिश सा है। दूसरा ये रोज़ी पिंक शेड में है, ये मैंने स्मिटन स्टोर से लिया था, I think आपने मेरी शॉर्ट्स देखी होगी उसमें है ये। और इसकी भी मतलब इसका जो कलर है वो भी काफ़ी अच्छा है, थोड़ा पिंकिश है और काफ़ी अच्छा ग्लो देता है फेस पे। और ये जो थर्ड वाला ये मेरा फेवरेट है गाइज, इसको मैं I think एक डेढ़ साल से यूज़ कर रही हूँ। ये मेरी एक फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट किया था, उस डेली यूज़ करती हूँ। इसके बाद हम बात करेंगे Swiss Beauty eyebrow and gel eyeliner की।
ये इसमें मतलब आपको आईब्रो जेल, आईलाइनर दोनों मिलते हैं। इसको हम ओपन करेंगे तो एक छोटा सा मिरर मिल जाता है। ऊपर ये आईब्रो जेल है, नीचे जब आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे काजल भी मिलता है, तो आप एज एन आईलाइनर या काजल आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके साथ एक ब्रश भी आता है, वो इधर उधर मुझे मिल नहीं रहा था, वरना वो भी मैं आपको दिखा देती। तो ये स्विस ब्यूटी ब्रांड का है और इसका जो एमआरपी है वो टू डबल नाइन रुपीज़ है। इसके बाद हम बात करेंगे कॉन्टोर ब्लश की। ये शुगर ब्रांड का है और मैं आपको इसे दिखा देती हूँ। इसका भी पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छा है, पैकेजिंग भी बहुत अच्छी है। सी गाइज, वन स्ट्रोक में ये इतनी अच्छी शाइन देता है। इसके बाद हम बात करेंगे आई शेडो पैलेट की। ये है माईग्लैम ब्रांड का ड्रामा क्वीन। इसमें आपको चार आई शेडो शेड्स मिलते हैं और काफ़ी स्मोकी है। ये आप डेली यूज़ में भी कर सकते हो, पार्टी में भी कर सकते हो, क्योंकि इसमें शाइनर, ब्लैक स्मोकी सब कुछ है। दूसरा ये एस एफ आर का नॉटी कलर्स करके कुछ आता है, ये मैंने ऑफलाइन लिया था। इसमें भी आपको बहुत सारे शेड मिल जाएंगे, इसकी भी पिगमेंटेशन अच्छी है, आप इसको भी ट्राई कर सकते हो। अगर आप थोड़ा सा महंगे प्रोडक्ट में जाना चाहते हो तो ये मैक का है, ये मेरी एक फ्रेंड ने मेरे को दिया था। इसमें काफ़ी कलरफुल और ब्राइट शेड्स आपको मिल जाएंगे। ये वैसे एक्चुअली टूट गया है लेकिन अच्छा है। इसके बाद गाइज़ ये लिप ग्लॉस है, क्योंकि हमें अपने लिप्स को थोड़ा सा पैम्पर करना पड़ता है लिपस्टिक लगाने से पहले। तो ये मैबलिन का है baby lip, almost I think आप लोग यूज़ करते होगे इसे, काफ़ी लोगों ने यूज़ किया है। दूसरा ये निविया का है, तो इन दोनों को मैं यूज़ कर लेती हूँ लिपस्टिक लगाने से पहले, ताकि थोड़े से मतलब जो लिप्स हैं वो हाइड्रेट और मॉइस्चराइज हो जाए। इसके बाद गाइज़ हम लोग लिपस्टिक की बात करते हैं, तो मेरे पास काफ़ी सारी लिपस्टिक्स हैं, तो यहाँ पे मैं आपको वही दिखाऊंगी जो मुझे अच्छी लगती हैं। तो एक एक करके मैं आपको शेड चेक कराती हूँ। ये माई ग्लैम की लिपस्टिक है, शेड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। दूसरा ये जैकलिन का है, मेरे को ऑलमोस्ट न्यूड शेड्स अच्छे लगते हैं क्योंकि मैं ऑफिस जाती हूँ तो वहाँ पे भी अच्छे लगते हैं, और आप किसी भी ड्रेस के साथ न्यूड शेड कैरी कर सकते हो काफ़ी। उसके बाद मैं आपको तीसरा शेड दिखाती हूँ। ये कलर बार का है, ये दो शेड्स मैंने मॉल से परचेज़ किए थे, न्यू यू शोरूम से। इसका भी शेड कुछ न्यूड है। अगर आप हॉट रेड लेना चाहते हो तो ये जैकलिन ब्रांड की लिपस्टिक है, ये मुझे बहुत अच्छी लगी थी पार्टी यूज़ के लिए, क्योंकि एकदम हॉट रेड मतलब लुक देती है, आप देख सकते हो। इसके बाद ये माई ग्लैम का एक पर्पल शेड है, तो इसको मैं थोड़ा कभी-कभी यूज़ करती हूँ, लेकिन इसका कलर काफ़ी अच्छा और यूनिक है, लाइक जो लोग थोड़ा सा पर्पल चाहते हैं। और ये कलर बार का दूसरा शेड है, ये कुछ ब्राउनिश न्यूड है और इसकी भी पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी है। देखो वन स्ट्रोक में ही ये इतना अच्छा मैट फिनिश आपको देगा। ये जूस का है, ये मैंने स्मिटन स्टोर से लिया था, ये भी आप मेरे शॉर्ट्स में चेक कर सकते हो। तो I think मेरे को अठारह उन्नीस रुपये का पड़ा था। ये भी इनसाइट का मैंने स्मिटन स्टोर से ही लिया था, जो मैंने एक शॉर्ट्स डाला है थ्री हंड्रेड रुपीज़ में एटीन प्रोडक्ट्स, ये दोनों लिपस्टिक्स मैंने वहाँ से परचेज़ की थी। उसके बाद अगर आप थोड़े से महंगे लिपस्टिक में जाना चाहते हो तो ये माई ग्लैम मनीष मल्होत्रा का ब्रांड है, उसकी I think ये वन थाउजेंड रुपीज़ के कुछ आसपास आती है।
और ये जो शेड है ये प्रोमिशियस पिंक है, इसमें काफ़ी सारे शेड्स अवेलेबल हैं। मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की थी ये और इसका लुक काफ़ी अच्छा है, गोल्डन कलर में है। ये कुछ मेटलिक इसका जो कैप रहता है और इसका शाइन मतलब काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है, आप देख सकते हो। और लिपस्टिक भी बहुत अच्छी है। अब इसके बाद ये मिनी किट है, ये भी माई ग्लैम ब्रांड की है। ये मैंने परचेज़ की थी आई थिंक दो सौ ढाई सौ रुपये में कुछ शायद मुझे पड़ी थी, मुझे याद नहीं है। एम आर पी वैसे इसका थ्री फिफ्टी रुपीज़ है। इसमें आपको तीन शेड्स मिल जाएंगे और आई थिंक एक पिंक है, एक ब्राउन है, एक रेड है, इस टाइप के शेड्स हैं इसमें। और भी शेड्स अवेलेबल हैं, आप वहाँ पे जाके ऑनलाइन मैं लिंक दूंगी जहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। इनकी भी लाइक मतलब आपको डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ के आसपास ये मिलेंगी तीन लिपस्टिक। तो इस प्राइस में मुझे काफ़ी अच्छी लगी, डेली यूज़ में भी कर सकते हो, पार्टी के लिए भी अच्छी है और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है ये। मैं मॉर्निंग में जैसे लगाती हूँ तो इवनिंग तक ये चल जाती हैं, तो आप इसको एक बार ट्राई कर सकते हो। शेड्स भी काफ़ी अच्छे हैं। तो ये तो बात हो गई गाइस सारी लिपस्टिक्स की। आई थिंक आपको कोई ना कोई लिपस्टिक तो पसंद आ ही जाएगी, ये सारे शेड्स हैं। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आपको कौन सा अच्छा लगा। So now we will talk about eye liners and kajals. तो ये फर्स्ट वन बहुत ही बजट फ्रेंडली है, ब्लू हेवन का आईलाइनर। ये एक्चुअली मेरा लाइनर थोड़ा सा पुराना हो गया तो इतना अच्छा इसका स्टॉक नहीं आया। दूसरा है ये लैक्मे का, ये भी मुझे अच्छा लगता है, इन्हें मैं डेली बेसिस पे यूज़ करती हूँ। ये थोड़े से बजट फ्रेंडली वाले हैं, अफोर्डेबल, जो आप यूज़ कर सकते हो। एक ये है, मैंने ये ऑफलाइन परचेज़ किया था आई थिंक फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ का पेंसिल स्केच वाला आईलाइनर, ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। और उसके बाद ये फेसेस कनाडा का है आईलाइनर, ये काफ़ी मैट फिनिश देता है, मुझे अच्छा लगा था। इसको मैं मोस्टली पार्टीज़ में या जैसे कहीं पे घूमने जाती हूँ तब यूज़ करती हूँ। इसका ब्रश भी काफ़ी थिन है और काफ़ी अच्छी फिनिश ये लाइनर देता है मेरे को। इसके बाद गाइज हम लोग काजल की बात करेंगे। ये काजल भी मैंने ऑफलाइन लिया था आई थिंक फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ का और काफ़ी अच्छा है। ये मैंने दिल्ली मार्केट से लिया था। उसके बाद ये मैबलिन कोलोसल काजल है, ये भी आप लोगों ने काफ़ी यूज़ किया होगा। ये डेली बेसिस पे भी बहुत अच्छा है। उसके बाद ये कलर एसेंस का काजल है, ये भी मतलब मेरे को तो वैसे काजल बहुत पसंद है, तो आपको इनमें से जो भी अच्छा लगता है आप ट्राई कर सकते हो। सारे काजल काफ़ी अच्छे हैं और अफोर्डेबल भी हैं। इन सब की ही फिनिश काफ़ी अच्छी है, मुझे सभी अच्छे लगते हैं। इसके बाद गाइज़ ये शुगर का काजल है, ये थोड़ा सा लगे, ये कुछ स्मोकी शाइन वाला है, स्पार्कल टाइप का, तो मोस्टली मैं इसको यूज़ करती हूँ स्मोकी लुक देने के लिए। जब आप इसको आईज़ पे लगा लीजिए और थोड़ा सा रब कर दो तो ये काफ़ी स्मोकी फिनिश दे देता है। मैं इसको मोस्टली यूज़ करती हूँ पार्टीज़ में, जब कभी मुझे लगता है कि मेरे को आई शेडो नहीं लगाना, तो मैंने ये उसके लिए रखा हुआ है। इसके बाद हम बात करेंगे मस्कारा की। तो ये फर्स्ट वन मस्कारा है कलर बार का। इसमें दोनों साइड से हम इसको यूज़ कर सकते हैं, एक लेंथनिंग है और एक वॉल्यूमाइजिंग मस्कारा है।
तो लेंथनिंग साइड से मतलब आपकी थोड़ी सी लेंथ को ये वॉल्यूमाइज करता है और दूसरे साइड से जो अगर आप यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छी फिनिश देता है। वैसे ऑलमोस्ट मुझे दोनों साइड ही सेम सेम लगता है। मैं मोस्टली वॉल्यूमाइजिंग वाला यूज़ करती हूँ, वो मेरे को ज़्यादा पसंद है क्योंकि उसका ब्रश थोड़ा सा थिक है। तो ये मेरा one of the best mascara है। इसके बाद ये एम एन का मस्कारा मैंने हंड्रेड रुपीज़ में ऑफलाइन लिया था दिल्ली मार्केट से। ये I think online भी मिल जाएगा, पता नहीं मैंने वैसे चेक नहीं किया कभी। लॉन्ग लास्टिंग है वैसे और काफ़ी अच्छी फिनिश देता है। उसके बाद ये जो थर्ड मस्कारा है, ये मैंने स्मिटन स्टोर से लिया था, कुछ मिलियन कलर्स करके कोई ब्रांड है, naked eyes twenty four hour waterproof. ये मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया, लेकिन काफ़ी अच्छा है। मैंने जैसे देखा था इसका ब्रश वगैरह और फिनिश भी काफ़ी अच्छी देता है। मतलब मैं इसको अभी लगा के नहीं गई हूँ कहीं भी। इसके बाद गाइज हम बात करेंगे हाइलाइटर्स की, तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। ये एक लौती पैलेट है मेरे पास जिसमें तीन शेड्स हैं, कुछ गोल्डन है, पिंकिश है। ये मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है। ये I think कुछ छः सौ सात सौ रुपये के आसपास आती है। मेरे को ये काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि एक तो इसमें मिरर है और इस, ये काफ़ी अच्छी फिनिश भी देता है। जब मैं इसको मॉर्निंग में कहीं पे भी या इवनिंग पार्टी में लगा के जा, जाती हूँ तो दस ग्यारह घंटे आराम से टिक जाता है, तो काफ़ी अच्छा है। इसके बाद गाइज हम सेटिंग स्प्रे की बात करेंगे, तो ये फेसेस कनाडा का सेटिंग स्प्रे अभी मैंने ऑनलाइन मंगाया था। इससे पहले मैं उसका यूज़ कर रही थी, ये वेट एंड वाइल्ड करके, वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा था, ये भी अच्छा है। और हाइलाइटर स्प्रे गाइज हो सकता है आपने कभी यूज़ किया हो या नहीं, मुझे नहीं पता, बट मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। इसको आप बॉडी पे भी यूज़ कर सकते हो, फेस पे भी। ये कुछ एक शाइन और एक इल्यूमिनेटिंग इफेक्ट देता है फेस पे। आप देख सकते हो हाथ पे लगाने के बाद ना ये दूर से आप जैसे फेस पे लगाओगे या बॉडी पे लगाओगे अलग से ही शाइन देगा ये आपकी स्किन को। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। ये आप एक अपनी makeup kit में रख ही सकते हो, काफ़ी अच्छा है। इसके बाद गाइज हम बात करेंगे makeup रिमूवर की। ये बेला का makeup रिमूवर है, हंड्रेड एम एल में आता है। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, डेली बेसिस पे आप makeup रिमूव कर सकते हो। देखो ये इजीली लिपस्टिक्स भी इसने रिमूव कर दी है, बल्कि इतनी अच्छी लिपस्टिक्स हैं। बस इसमें से ये दो तीन लिपस्टिक्स रिमूव नहीं हो रही हैं, ये कुछ ज़्यादा ही अच्छी क्वालिटीज़ की हैं। इसके बाद अगर आप makeup रिमूवर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे जॉनसन्स बेबी का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आप पैराशूट कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छे से makeup रिमूव करने में हेल्प करते हैं। यहाँ पे भी ये दो आईलाइनर छोड़ करके इसने सारे आईलाइनर को रिमूव कर दिया है, तो आप डेली बेसिस पे इनमें से कुछ भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपकी makeup kit में कुछ परफ्यूम्स तो होनी चाहिए। ये तीनों परफ्यूम्स मैंने ली थी स्मिटन स्टोर से, ये भी मैंने 300 में 18 प्रोडक्ट्स में ली थी। आज की makeup kit फिनिश होती है।
I do hope guys कि आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा, और अगर वीडियो यूजफुल लगा तो लाइक करना वीडियो को ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि फ्यूचर में वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। गाइस मैंने सोचा है कि इसका पार्ट टू भी मैं आपके लिए लेकर आऊंगी, bridal makeup kit. अगर आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना, अगर आपने इस वीडियो में मुझे प्यार दिया तो पक्का मैं आपके लिए ये वीडियो टू ज़रूर लेके आऊँगी। So bye, love you.